हेलो फ्रेंड्स वागत है आप सभी का आपका अपना YouTube चैनल नॉलेज ग्यान है अग्र आपने इस चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजे क्योंकि इस चैनल पे आपको जो मैटेरियल मैं दे रहा हूँ आपकी एक्जाम के लिए बहुत ही उप्योगी हूँ है फ्रेंट्स MTS का रिजल्ट आ चुका है और जो जो भी जो स्टुडेंट जो कंडिडेट पास की उनको मेरी तरफ से बहुत सारी सुपकामना है लेकिन यह सिर्फ पेपर वन था पेपर टू थोड़ा सा टॉफ है आपको क्या हूं कि उसमें वह written है उसके लिए मैं कुछ material आप लोग को उप्लक्त कराऊंगा अगर वो material जो मैं उप्लक्त कराऊंगा उसे आप कर लेंगे छे कोश्चे में ही कराऊंगा चार लेटर दो ऐसे हैं, अगर आपने उसे कंप्लेट कर लिया तो आप पयपर टु में विश्वास की जिए मीरेड्स, अगर आपने उसे歡迎 की है तो पयपेर टु आपका qualifying nature का है और वह कंप्लेट कर जाएंगे चली के ऐसे हैं पहले देख लोख वैकेंसी वाइज जो जो region में vacancy है सबसे ज़्यादा जो vacancy थी वह north region में थी उसके बाद western region south region, k car region friends पहले की जो vacancy है mts कि आती थी वह region wise होती थी और अभी भी region wise है लेकिन क्या पहले का cut-up जो था वो region wise था अब जो cut-up कर दिया है वो centralize कर गया है यानि सारे का cutoff एक जैसे आए तो देख लेते हैं cutoff किसका कितना गया है general का cutoff 110 गया है 110 दस्मिन पार्च SC का cutoff उससे 10 नमबर कम 1100 पार्च OBC का 101 गया है ST का 87 एक सर्विसमेन का 49 दस्मिन पार्च OH का 93 HH का 49.5 VH का 76 general total candidate जो पास हुए है वह एक लाग साथ हजार के करीब है इसमें SC 12000 ST 11000 OBC 4500 EXERVICEMAN 2700 OH 2400 THS 916 BH 1191 इसमें जो Star Marks है वह 845 SC candidate 2017 ST candidate 44,683 OBC candidate UR से पास किया है यानि उनका जो नंबर हुआ UR 110 पास से ज़्यादा है तो अगर आपने पेपर 2 के बारे में नहीं जाना है तो मैं बता रहा हूं पेपर 2 में क्या होंगे पेपर 2 में आपके एक essay होंगे और later होंगे इसमें 8 question essay करेंगे 8 question later करेंगे लेकिन इसमें ये जो 20 भासाओं में रहेंगे English plus 22 भासा ये रहेंगे ये 50 नंबर का रहेगा आपके पास time 30 minutes रहेंगे और जो handicapped candidates है उनका 15 minutes extra मिलेगा यानि 45 minutes मिलेगा ये जो पेपर 2 जो है वह qualifying nature का है क्या है? qualifying nature का इसमें आप qualify करेंगे लेकिन ये बहुत ही time कम है लिखना ज़्यादा है इसलिए आपको सही material अगर आपके पास हाथ लग जाए या आपके पास मिल जाए तो आप ज्यादा से ज्यादा उसे complete कर सकते हैं ज्यादा से ज्यादा सकम समय में आप उसे complete कर लेगे इसलिए मैं आपको जो material अप्लेट कराऊंगा आप उसे देखेंगे तब आपको खुद लगेगा कि वह material मेरे लिए बहुत ही useful है मैं चार लेटर करूँगा चार लेटर अप्लोड करूँगा और दो ऐसे उसमें से सारा जितना भी अभी तक का लेटर वैसे आते हैं सारे उसमें complete हो जाएंगे आप एक बार देख लिजे उसे फिर आप कहिएगा तो चलते हैं आज का अगर ये वीडियो पसंद आया हुआ तो लाइक और से जरूर किजिए थेंक्यू